Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर निकल के आ रही है। यूपीएससी की तरफ से CAPF assistant commander की जो रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, जिसका कि आप काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे क्या एजुकेशन क्राइटेरिया रहने वाला है एंड यहाँ पे कितनी जॉब वैकेंसी रहने वाली है एंड क्या यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, पूरी आपको डिटेल दी जाएगी इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको इसका थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे UPSC CAPF assistant commander requirement 2021 apply online for 159 vacancy के लिए जो वो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसकी फॉर्म की जो लास्ट डेट रहने वाली है वो आपकी रहने वाली है फिफ्थ मई, जो आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो नेम ऑफ द पोस्ट जो रहने वाली है आपकी वो रहने वाली है UPSC CAPF assistant commander की। एंड नेक्स्ट हम बात करें तो पोस्ट डेट जो है वो आपकी आज के दिन ही ये रिलीज़ की गई है फिफ्टीन ऑफ अप्रैल की। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आप 159 जो अब आपकी पोस्ट रहने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की has given notification to the conduct Central Armed Force Assistant Commander exam 2021. Those candidate who are interested to the vacancy details, components or eligibility criteria can read notification and apply. तो फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हम फीस की बात करें तो यहाँ पे जनरल के लिए जो फीस लगने वाली है वो लगने वाली है आपकी two hundred rupees and S C S T या फीमेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी यहाँ पे फ़ीस नहीं लगेगी। और आपका पेमेंट मोड जो रहेगा फ़ीस का वो रहेगा आपका S B I by cash, net banking facility for State Bank of India, Visa card, Master card and RuPay card या डेबिट कार्ड के थ्रू आप जो है वो पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो यहाँ पे आपकी start date to apply online form की जो रहने वाली है फिफ्टीन ऑफ अप्रैल रहने वाली है। आज के दिन से जो वो अपना फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें last date to apply online form की, तो वो आपकी रहने वाली है फिफ्थ ऑफ मई आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो the online application can be withdrawn from the twelve five two thousand twenty one and eighteen five two thousand twenty one. तो आप बारह पाँच दो हज़ार इक्कीस एंड अठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले जो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो ड्रॉन कर सकते हैं ऑनलाइन। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें last date of payment fees की, तो यहाँ पे जो पे बाय कैश के मोड से आप करेंगे तो उसकी रहने वाली है फोर्थ मई की रहने वाली है यहाँ पे date and last date for fees payment online mode से आपकी रहने वाली है फिफ्थ ऑफ मई की। डेट ऑफ आपकी एग्ज़ाम जो रहने वाली है आपकी वो अगस्त मंथ में आपका एग्ज़ाम होने वाला है, एट ऑफ अगस्त को आपका एग्ज़ाम रहने वाला है।
अगर एज लिमिट की हम यहाँ पर बात करें तो एज लिमिट आपकी रहने वाली है मिनिमम एज ट्वेंटी ईयर्स रहने वाली है एंड मैक्सिमम आपकी ट्वेंटी फाइव ईयर्स यहाँ पे रहने वाली है, जो आपकी एक आठ टू थाउजेंड वन से पहले पहले आपकी काउंट की जाएगी। नेक्स्ट हम बात करें यहाँ पे age relaxation as per rule आपका होने वाला है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन रहने वाली है आपकी candidate should possess bachelor degree from a university. तो आपकी, आपके पास जो है वो आपके पास बैचलर डिग्री यहाँ पे होनी चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें वैकेंसी की, तो यहाँ पे वैकेंसी की आप डिटेल देख सकते हैं। सेंट्रल आर्म फोर्स की जो वैकेंसी रहने वाली है यहाँ पे वो बीएसएफ के लिए थर्टी फाइव वैकेंसी रहने वाली है, सीआरपीएफ के लिए यहाँ पे थर्टी सिक्स वैकेंसी रहने वाली है एंड सीआईएसएफ के लिए यहाँ पे सिक्सटी सेवन वैकेंसी रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो आईटीबीपी के लिए ट्वेंटी वैकेंसी रहने वाली है एंड एसएसबी के लिए वन वैकेंसी रहने वाली है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ इसके Official Notification पे, वहाँ पे मैं आपको इसकी जो वो डिटेल बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसका जो वो Official Notification यहाँ पे ऑन कर लिया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे Union Public Service Commission and examination notice आपका eight oblique two thousand twenty one and आपकी डेट जो रिलीज़ किए गए हैं वो आपका फिफ्टीन ऑफ अप्रैल को यहाँ पे रिलीज़ किए गए हैं। लास्ट डेट फॉर सबमिशन आपकी रहने वाली है आपकी फिफ्थ ऑफ मई यहाँ पे रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें candidate to ensure their eligibility for the examination. यहाँ पे अप्लाई आपको कैसे करना है, तो आपको अप्लाई यहाँ पे करना है। The candidate are required to apply online only, तो आपको ऑनलाइन जो वो यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा by using the website of W W W dot U P S C online dot N I C dot in पे जाके आपको जो वो अप्लाई करना है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें last date for the submission की, तो आपको मैंने पहले ही बता दिया था लास्ट डेट ऑफ आपकी फॉर्म की सबमिशन की रहने वाली है फिफ्थ ऑफ मई यहाँ पे रहने वाली है। And the online application can be withdrawn आपकी जो रहने वाली है वो आपकी ट्वेल्थ मई से लेके अठारह मई तक आप जो है वो विदड्रॉन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो स्पेशल इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दी गई हैं, candidate are advise to read carefully special instruction to the candidate for the conventional type test. तो आपके जो भी यहाँ पे टेस्ट होने वाले हैं तो इसको जो वो आप केयरफुली रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें वैकेंसी की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीएसएफ के लिए थर्टी फाइव वैकेंसी है, सीआरपीएफ के लिए थर्टी सिक्स है, सीआईएस के लिए यहाँ पे सिक्सटी सेवन, आईटीबीपी के लिए ट्वेंटी एंड एसएसबी के लिए वन वैकेंसी रहने वाली है। टोटल आपकी वन फिफ्टी नाइन यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली है। Thirteen vacancy are backlog vacancy, तो यहाँ पे थर्टीन वैकेंसी जो दी गई है वो आपकी बैकलॉग वैकेंसी है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो आपके सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन जो रहने वाले हैं, तो आपकी इन सिटी में जो आपके सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन रहने वाले हैं, तो आप ये अपनी हिसाब से देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें Eligibility condition की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Eligibility कंडीशन यहाँ पे नेशनलिटी आपके no person who is not citizen of India shall accept with the consent of the central government signify in writing and appointing the employment under the these rule. तो आपके पास जो है वो सिटीजन ऑफ इंडिया के होने चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें सेक्स की, तो बहुत male and female candidate are eligible to appoint the post of Assistant Commandant. तो फीमेल एंड मेल दोनों इसके लिए जो अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की आपको बात करें तो यहाँ पे ट्वेंटी ईयर्स मिनिमम है, ट्वेंटी फाइव ईयर्स यहाँ पे मैक्सिमम रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो इसका ओवरव्यू तो मैंने आपको पहले ही दे दिया है, बट यहाँ पे मैं आपको इसका बता देता हूँ। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम यहाँ पे बात करें तो बैचलर डिग्री यहाँ पे होनी चाहिए आपके पास, तभी आप इसके लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें फ़ीस की, तो यहाँ पे आप फ़ीस देख सकते हैं टू हंड्रेड रुपीज़ आपकी रहने वाली है जनरल के लिए। And expecting female S C S T candidate who are exempted from the payment fees, आपकी जो है वो कोई भी यहाँ पे पेमेंट फीस नहीं रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें how to apply की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको U P S C dot online dot N I C dot in पे जाके जो वो आपको अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड से। एंड इसके अलावा हम यहाँ पे बात करें लास्ट डेट सबमिशन की, तो आपकी फिफ्थ ऑफ मई यहाँ पे लास्ट डेट सबमिशन की रहने वाली है। एंड नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें इंपॉर्टेंट नोटिस की, तो यहाँ पे name and year of the examination, registration ID, आपका रोल नंबर एंड आपका name of the candidate, postal address, आपका वैलिड आईडी प्रूफ ये आपके पास होना चाहिए। All communication of the command should be universally contain the following particular, तो आपके पास ये चीज़ें सारी होनी चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें विदड्रॉल एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे आप application can be withdrawn as per instruction available at the appendix two. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि बारह मई से लेकर अठारह मई तक आप जो अपना एप्लीकेशन विदड्रॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें तो रिटन एग्जामिनेशन जो आपका रहने वाला है वो आपका रहेगा एट्थ ऑफ अगस्त को। एंड सिलेक्शन प्रोसेस आपका रहेगा the selection procedure scheme of examination will be as follow. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका पेपर वन यहाँ पे रहने वाला है जनरल एबिलिटी का टू फिफ्टी मार्क्स का, एंड आपका पेपर टू रहेगा general study easy and comprehension का टू हंड्रेड मार्क्स का। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी आपका दिया होगा यहाँ पे हंड्रेड मीटर रेस का एंड एट हंड्रेड मीटर रेस का लॉन्ग जंप यहाँ पे होगा, शॉर्ट पुटअप होंगे आपके मेल के लिए एंड यहाँ पे सिक्सटी सेकंड में हंड्रेड मीटर रेस करनी पड़ेगी एंड फीमेल के लिए एटीन सेकंड में, एंड जो एट हंड्रेड मीटर रेट रेस आपकी थ्री मिनट फोर्टी फाइव सेकंड में होगी मेल के लिए and four minute forty five second जो वो फीमेल के लिए रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें इंटरव्यू एंड पर्सनैलिटी टेस्ट आपका भी यहाँ पे रहने वाला है। 150 मार्क्स का यहाँ पे दिए गए हैं। Candidate who are declared qualify in the medical standard test will be called the interview personality test. तो आपके लिए इसका पर्सनल इंटरव्यू भी यहाँ पे होने वाला है। फाइनल सिलेक्शन जो होगा आपका वो आपका the merit list will be drawn on the basis of the marks obtain by the candidate in the written examination and interview and personality test. जो आपके तीनों में जितने मार्क्स होंगे उसके हिसाब से जो वो आपका यहाँ पे मेरिट बनेगा, फिर आपकी जो वो यहाँ पे सिलेक्शन होगी। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें जनरल एबिलिटी एंड इंटेलिजेंस की, तो the objective type questions with be multiple choice in the paper of broadly cover over the following area. General mental ability, यहाँ पे आप इसका सिलेबस यहाँ पे देख सकते हैं, जिसका पूरा सिलेबस यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है पेपर वन के लिए एंड पेपर टू के लिए, तो आप इसको केयरफुली पढ़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई dinesh पे डाल दूंगा, तो वहाँ पे आप इसका पीडीएफ देख सकते हैं, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी की अगर आपको कोई डिटेल चाहिए हो तो आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप पे पूछ सकते हैं एंड इसका लिंक मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी अप्लाई करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से जाके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए हो तो आपको मुझे वहाँ से पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you, good bye, take care.